भौजी देखिए सेकेंड ट्रिप पे जो है घास उठाने के लिए आ गई है। तो गांव की भौजियाँ जो होती हैं ये मजाकिया होती हैं, मतलब ये मजाक करती हैं अपने देवरों से।
ये हमर बहन है,
ये इनकी बहन है, भौजी की बहन है। एक वो कौन है?
पुतोह है।
वो पुतो हैं। देखिए मतलब पूरा सब परिवार जो है अभी इधर आया हुआ है। <laughs> भौजी हैं, भौजी की बहन है, भौजी के लड़के की बहू है, यानी पुतोहू है।
हाँ।
तो नमस्कार दोस्तों, उम्मीद है आप लोग एकदम मज़े में होंगे, चाप के चौचक लहरिया लूट रहे होंगे। मैं अपने गांव में तो हूँ ही और जल्दी ही मैं यहाँ अपने गांव से शहर की तरफ चला जाऊँगा। शहर मतलब बनारस की तरफ चला जाऊँगा जहाँ रह रहा हूँ। तो अभी हम लोगों के खेत में जो है हल वल का काम चल रहा है। कुछ ऐसे खेत हैं जिसमें ट्रैक्टर से जोताई के बाद जो है हल का जो फाड़ होता है वो बड़ा नीचे तक जाता है, तो इसकी वजह से जो है मिट्टी और ज़्यादा जो है खना जाती है, तो उससे जो है मिट्टी में हवा लगता है तो फसल और जो है अंदर तक होता है। तो ट्रैक्टर के अलावे हमारे यहाँ बैल वैल की भी सुविधा है। बहुत सारे लोग तो बैल हटा दिए हैं गांव में, लेकिन मेरे यहाँ अभी भी बैल है। और बैल से जो है ट्रैक्टर से जोतने के बाद जो है जिस खेत में ज़्यादा अच्छा फसल लोग चाहते हैं उसमें एक दो बार बैल से भी फार वार दिलवा देते हैं और चौकी वौकी भी दिलाया जाता है। तो छोटे मोटे खेत ऐसे जो भी हैं उसमें बैल से भी खेती कर लिया जाता है। अब गांव में लोग बैल हटा दिए हैं क्योंकि वो थोड़ा सा महंगा पड़ जाता है लोगों को चारा खिलाना या किसी जानवर को पालना, तो थोड़ा सा जो है अब लोग गांव में भी कोढ़ियट हो गए हैं। लेकिन हमारे यहाँ लोग अभी ठीक हैं, तो जो है बैल वैल पाल के रखे हैं। और अभी चलेंगे खेत की तरफ, देखते हैं। इधर मैं बोल रहा हूँ, इधर देखिए, इधर हमारी चाची श्री जो है <laughs> इधर बैठी हुई हैं। <laughs> इधर मैं देखिए बोल रहा हूँ, गांव में व्लॉगिंग करना कितना थोड़ा सा मुश्किल है ये भी आपको दिखा देता हूँ। कई लोग आपको देखते रहते हैं तो आपको थोड़ी सी जो है दिक्कत भी होती है। इधर मैं बोल रहा हूँ, आपको लग रहा होगा कोई नहीं है, लेकिन इधर दिखाइए, इधर मेरी चाची श्री हमको <laughs> इधर <laughs> चलो इधर करो, इधर मैं बोल रहा हूँ, इधर मेरी चाची श्री जो है हमको टक एक टकी लगाए देख रही हैं कि कर क्या रहा है, बोल क्या रहा है। <laughs> लेकिन कोई बात नहीं, अभी चलते हैं खेत की तरफ और देखते हैं क्या क्या हो रहा है हमारे खेत में। आओ चलिए, कैमरामैन प्रशांत के साथ <laughs> मैं krishyadav. <laughs> आइए। गांव का लोग भी गरियाएगा कि जो है बुलेट से आ रहा है खेत में, लेकिन कोई बात नहीं, मुंह पे नहीं गरियाएगा, पीछे गरियाएगा। चलो आओ बैठो। हमको तो बहुत सारा अपने खेत के बारे में पता भी नहीं है कि खेत किधर किधर है हमारा, लेकिन ये बच्चे लोगों को पता है, ये लोग लेके चल रहा है खेत की तरफ।
किधर जाना है रे? इधर, इसी में आगे से जाना है।
हाँ इधर। नहीं नहीं आगे से।
गांव का ऐसा जो है सकरा रास्ता है। अरे तेरी के, इस पे गाड़ी तो नहीं जाएगा, इस पे गाड़ी कैसे जाएगा? इधर से ए देना जाए रास्ता, कोई देना छे? हाँ कोई देना ए देना गाड़ी जाए छे, बेसी गाड़ी यही देना। अच्छा तो देखे छियै तब एहि देने। तो दोस्तों देखिए, ये जो है मैं अपने खेत की तरफ जा रहा था, लेकिन रास्ते में जो है ये पुल था पहले, जो कट चुका है, मतलब बह चुका है। और कोसी जो है वो जब उसका प्रवाह बहुत प्रबल होता है तो ये सब इस तरह की स्थिति देखनी पड़ती है लोगों को। पहले ये जो आप देख रहे हैं बांस का, ये यहाँ के स्थानीय लोगों ने जुगाड़ करके इसको बना दिया है। ये है चचड़ी, बांस का चचड़ी बनाया जाता है, मतलब बांस को फाड़ के बत्ती लगा लगा के बांस के सहारे इसको चचड़ी बना दिया जाता है। तो हालांकि ये इतना मजबूत है कि इस पर गाड़ी जा सकती है, लेकिन उसके बावजूद भी टूटने का खतरा बना रहता है क्योंकि ये पुराना हो चुका है। तो पैदलगामी मार्ग है एक तरह से ये, यहाँ पे लोग पैदल इधर से इधर करते हैं। तो लेकिन तब भी इसका कोई भरोसा नहीं है। चाचा ये बहुत पुरान छै की टूटियो गेलै ने? पहिले एहिपर जे छै गाड़ियो घोड़ा लोक लए कऽ जाइ रहै।
टूटि गेलै तब सुखलै तऽ ओहि दऽ कऽ जाय लागलै।
अच्छा सुखलै तेँ, नहि तऽ एकर कोनो भरोसा नहीं छै, कखनो गिर सकै छै, कखनो जा सकता है। मतलब ये जो है हालांकि बहुत पुराना हो चुका है ये। तो यहाँ के ई सब एते गाम के जो लोग रहे वएह सब मिल के बनेलकै ना। देखिए ये लोग जो है गांव के सामाजिक लोग थे, गांव में जिनको असुविधा होती थी इस पार से उस पार जाने के लिए, इसको वो लोग बनाए थे, उन लोगों ने मिलके इसका निर्माण किया था। लेकिन फिर धीरे धीरे पानी सूखने के बाद लोग जो है पैदलगामी रास्ता उधर से बना लिए। पहले तो पैदलगामी यही था, इस पे मोटर गाड़ी भी लोग चढ़ा देते थे, लेकिन चाचा बता रहे हैं कि इसका कोई भरोसा नहीं है, ये कभी भी टूट सकता है। तो हम सिर्फ और सिर्फ आपके लिए अपने इस जीवन को दाव पे दिए हैं। हालांकि इतना बड़ा भी कोई दाव नहीं है, क्योंकि नीचे गिरेंगे तो कहीं भीतरामपुर नहीं जाएंगे, नीचे तो देख ही गाड़ी जो है वो इधर से ही चली जाएगी। थोड़ा सा नीचे इधर पानी वानी है, गड्ढा वड्ढा है, ट्राई लेते हैं खेत पे जाने के लिए। लोग जाते हैं लद्दाख और पता नहीं कहाँ कहाँ ऑफ रोडिंग करने के लिए, हम अपने गाँव में ऑफ रोडिंग कर देंगे। तेरी आइए यहाँ देखिए एकदम बालू है पूरा। आ तेरी के यार राजा, अरे बाप, अरे साला ये तो फंस रहा है।
<laughs> धकेलना पड़ेगा क्या रे? हाँ अरे धक्कल तो यात्रे हे, उसको दिखाइए तो किसमें है जाके। की करै छी ओहिमे रे? खेलै छी? की खेलै छी रे? दे तेरी के, देखिए वो सब कहाँ खेल रहा है अंदर में, घर बना दिया है उसी को। गिरतो तब रे, गिरते तो निकाल देबी। जो है बच्चा कितना मददगार है, ये बच्चा लेके आया है। देखा इधर देखा, देखिए चेला वेला उठा के लाया है, गाड़ी फंस गया है उसके चक्कर में। रुक रहे हम ही दै छियौ। देखिए बिना स्टैंडे का गाड़ी खड़ा है, उसी में फंस गया है कितना जाके। छे देख क्या दिल गुस्सा। आप धकलिए तो बाप रे दोस्तों, ये तो बड़ा खतरनाक है। अच्छा एहि बेर निकलि जेतै। हैं हौ कोनो देखा जेतै ने, देखी ने एहि बेर। अरे तरीका एहि बेर निकल गेला, एहि बेर देखिए वहाँ पे क्या हालत हुआ है। आओ करीब आओ करीब आओ, बताइए। देखिए दोस्तों एकदम क्या स्थिति है। अब गांव के लोगों की आप स्थिति की कल्पना करके देखिए कितनी मुसीबत वाली ज़िंदगी है इधर। लोग इतना जीविकोपार्जन के लिए अगर जिनके पास दो चक्का भी है वो भी अगर जो इस पार रहते हैं वो मतलब अब सरकार की तरफ से आप देख लीजिए वो कान में तेल लेके सब सो रही है। यहाँ के मुखिया सरपंच जो भी हैं सब एकदम मौज में हैं, क्योंकि उन लोगों का घर जो है दूसरी तरफ है। तो दूसरी तरफ होने के बावजूद, हालांकि हमारा भी घर उसी तरफ है लेकिन हमारा खेत इधर है, तो जिनका घर उस तरफ है और वो लोग तो चैन से हैं, लेकिन वो लोग भी तबाह हुए हैं, उन लोगों की भी फसल पूरी एकदम तबाह हो गई है। लेकिन जिनका खेत और घर इधर है और उनके पास दो पहिया वाहन भी है, चार पहिया की तो बात छोड़ दीजिए, जिनके पास दो पहिया वाहन है उनकी भी स्थिति का आप अंदाज़ा लगा के देखिए कि जबकि आए गाड़ी से सांस हमारा फूल रहा है। बताइए क्या क्या एकदम स्थिति देखना पड़ रहा है। अरे बाप रे। लेकिन जो है कोई बात नहीं, आइए, व्यवस्था इसी तरह चरमरा के चल रही है, चलने दीजिए, इसमें कौन सी बड़ी बात है। वोट देने के समय में तो वोट लोग दे ही देंगे, है हाँ। तब रोड पर आके देखे वाला कोई नहीं है, सरकार के तरफ से होना चाहिए, लेकिन ना तो इनको फसल का मुआवजा मिल रहा है, क्योंकि पूरा जो है बाढ़ की वजह से, कोसी की वजह से सारा इन लोगों का फसल जो है तबाह हो गया है। ना तो बाढ़ का मुआवजा मिल रहा है, ना सड़क की मुआवजा, कुछ भी मतलब कुछ भी व्यवस्था इधर नहीं है। अब आप सोचिए ना, बाढ़ की समस्या ख़त्म हो सकती थी, बांध बनाया जा सकता था, लेकिन जो है नहीं, चाहिए विशेष राज्य का दर्जा, लेकिन जो है मिलेगा कुछ नहीं।
विशेष राज्य का दर्जा कुछ विशेष लोगों के लिए है। जो इधर के विशेष लोग हैं वो विशेष नहीं अवशेष हैं, ऐसा समझ लीजिए, अवशेष समझा जाता है, इसीलिए इधर के लोगों के लिए कोई व्यवस्था नहीं है। आइए कैमरामैन बैठिए, जल्दी खेत की तरफ चलते हैं। मतलब ये आप देख लीजिए ज़मीनी हकीकत है। लोग पैदल गामी लोग, भाई पैदल कितना चलेगा आदमी, जबकि ये रोड है, ये खेत नहीं है, ये रोड है, सड़क है। देख रहे हैं ये सड़क है, अच्छी सड़क बनी थी एकदम पूरा। ये जो है ढलाई वाली सड़क नहीं है, ये पिचिंग है, अलकतरा और उन सारी चीज़ों से बनाया गया है। इधर चलना है हम लोगों को।
हाँ हाँ।
अब ये खेत इधर से हम लोगों का शुरू होगा। तो पहले भी तो खेते से आए हैं, तो अब खेते में घुस आइए। आइए ऑफ रोडिंग आज कर दें इसका, यहीं लगाइए गाड़ी, हर के दै रे। तो आइए अब चलते हैं, देखते हैं अपने खेत की तरफ। ये खेत जो है ये इधर हमारा ही है। ये इधर जो है ये खेत में जो है पूरा एकदम काम धंधा चल रहा है। इस खेत में क्या हुआ इधर, इससे देखिए पूछ रहे हैं, देखिए खेत में क्या हुआ है। चौकी वौकी पहले दिया गया है, चौकी पहले पहले ट्रैक्टर से जोता गया, फिर उसके बाद हल से भी जोता है थोड़ा थोड़ा।
हम्म। पहले जोता गया है उसके बाद जो। हम्म। हाँ।
हल से जोतने का मेन कारण क्या है, गाना बंद कर लो तुम अपना पहले। क्या बात है, देखिए एकदम काम भी कर रहा है, काम कर रहा है तो गाना बजना जरूरी भी है, क्योंकि मन भी लगा रहना चाहिए। देखा मोबाइल, तो देखिए पहले तो छोटा मोबाइल होता था या नहीं भी होता था, लेकिन अब सबके पास बड़ा बड़ा मोबाइल है, है कि नहीं। और बड़ा मोबाइल का एक खासियत ये है कि इसको जेब में रख लिया है और काम भी कर रहा है तो मन लगा रह रहा है ना, मन लगाने के लिए ही गाना है, ठीक है।
हाँ।
तो इसमें पहले जो है जोतने के बाद उससे भी जोता गया है, हल से भी जोता गया है।
हाँ।
हल से जोतने का मेन कारण क्या होता है, काहे जोता जाता है?
हल से जोतने में खेत ज़्यादा तैयार होता है।
अच्छा, खेत ज़्यादा तैयार होता है।
हम्म।
तो वही वाली बात है कि खेत ज़्यादा तैयार होगा, मिट्टी जो है ज़्यादा बाहर थोड़ा सा निकाला जाएगा, तो उससे क्या होगा कि मिट्टी में हवा लगेगा और फसल की उपज जो है वो ज़्यादा होगा ना।
हम्म। हम्म, अच्छा होगा।
हालांकि बहुत ज़्यादा अंदर तक नहीं करना चाहिए, उससे जो है मिट्टी थोड़ी ख़राब भी होती है, ऐसा भी माना जाता है। लेकिन फसल अच्छी होती है और मिट्टी जो है एक उर्वरक भी थोड़ा सा बढ़ता है मिट्टी का। तो लो ये मोबाइल लो। अभी वो खेत पहले ट्रैक्टर से जोता गया ना, अब हल भी चल के हल से चौकी दिया जा रहा है।
हम्म। हाँ।
आइए देखते हैं इधर, इसमें क्या लगेगा आप, गेहूँ ना, इसमें गेहूँ लगेगा।
हाँ।
आइए इधर आइए, ये देखिए देखिए देखिए, ये है हल, है ना, ये हल है, यही उठा के चल रहे थे बलराम ऐसे ही। <laughs> ये जो है इसी से देंगे ढा, ऐसा वाला है। देखिए इसका काम ये होता है कि ये जो है इसमें फार लगा है, नज़दीक से दिखाइए इसको, ये फार लगा हुआ है और ये जो है बांस का एक बना हुआ है और ये एक अच्छे लकड़ी का बनाया जाता है ताकि ज़्यादा दिनों तक चले। और ये वाला भाग जो है ये बैल के, दोनों बैल के बीच में जो बांस होता है उस पर ऐसे करके डाल दिया जाता है। यानी चार तरह का बना हुआ है, कितने दूरी पे फंसाना है।
टेक्नोलॉजी है ना भैया, ये उस तरह का है। पहले ट्रैक्टर नहीं था तो इस तरह की चीज़ें होती थी। और इसको फंसा कर और इसको ऐसे नीचे दिया जाता है और फिर जो है बैल इसको धीरे धीरे ऐसे ऐसे खींच रहा होता है और जो है इससे खेत जोताता जा रहा होता है। आइए उधर जहाँ चौकी दिया जा रहा है उधर चलते हैं। उधर हमारे बड़े पापा हैं, वो खेत जोत रहे हैं। उधर ट्रैक्टर से भी खेत रोटावेटर चल रहा है। इधर का खेत हमारा है, समझे। आज अपने खेत में आए हैं। इधर एक एक करके सब पूरा खेत अपने है, एक एक करके जोता रहा है। और जोताने के बाद जो है इस पर चौकी वौकी भी दिया जा रहा है। आइए, ये सब गांव की ज़िंदगी है भैया, बड़ी मज़ेदार, कष्टप्रद भी है थोड़ा सा, लेकिन है मज़ेदार। ये जो है अभी चौकी देने का काम चालू है। चौकी मतलब खेत जोतने के बाद जो मिट्टी बड़ी बड़ी रहती है उस मिट्टी को फोड़ने के लिए चौकी दिया जाता है। रुक रुक भाभी को रोक पहले, रुकिए रुकिए। देखिए ये भाभी हैं, ठीक है, और ये भाभी हैं।
दे दे ना, भारी भारी लागै छै। हाँ, बहिन चोद ना तऽ चल जल्दी।
देखिए भाभी जी हैं, भाभी जी जो है अपना ये सर पे उठा के लेके जा रही हैं।
तब कोनो
बताइए, देखिए, छोड़ दो भाभी को, जाने दो, उसको रास्ता मत रोको। भौजी देखिए सेकेंड ट्रिप पे जो है घास उठाने के लिए आ गई है। तो गांव की भौजियाँ जो होती हैं ये मजाकिया होती हैं, मतलब ये मजाक करती हैं अपने देवरों से।
ई हमर बहन है,
ये इनकी बहन है, भौजी की बहन है। एक वो कौन है?
पुतोह है।
वो पुतो हैं। देखिए मतलब पूरा सब परिवार जो है अभी इधर आया हुआ है। <laughs> भौजी हैं, भौजी की बहन है, भौजी के लड़के की बहू है, यानी पुतोहू है।
हाँ।